Of the day, normal force apply by incline plane 10 kg block and frictional force. हमारा जो टारगेट है वो फ्रिक्शनल फोर्स डिटरमाइन करना है और नॉर्मल फोर्स। तो नॉर्मल फोर्स का मतलब बेसिकली ये जो प्लेन है इसके ऊपर जब फोर्स लगाएगा ये हो गया नॉर्मल फोर्स, ठीक है। तो पहले ये बताइए ये जो ब्लॉक है इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाओगे, पहले क्या करोगे फ्री बॉडी डायग्राम। तो फ्री बॉडी डायग्राम जब बनाओगे तो एम जी किधर वर्क करेगा, डाउनवर्ड। कितना, ये अगर 10 केजी है तो 10 इंटू जी के करस्पॉन्डिंग, ठीक है। इसका एक कंपोनेंट इस डायरेक्शन में होगा, इसको बोलेंगे ten G cos thirty seven और cos thirty seven zero point eight, तो 10 और जी की वैल्यू कितनी है 10 ले लो और 0.8 से मल्टीप्लीकेशन कर दो तो ये मिलेगा 80 न्यूटन। क्लियर। अच्छा, दूसरी चीज, इसका भी कंपोनेंट इसके डायरेक्शन में, इसका भी कंपोनेंट इसके डायरेक्शन। आप कहोगे सर सबका कंपोनेंट आप ऐसे क्यों कर रहे हो? देखो बेसिकली ये क्या है, ये ब्लॉक का मूवमेंट किस डायरेक्शन में हो सकता है, या तो इस डायरेक्शन में होगा या तो नीचे होगा, ऐसा ही हो सकता है। तो हमें जितने भी फोर्सेस हैं सबका कंपोनेंट करो किसके, कैपिटल एक्स एक्सिस, इसको मान लिया हमने कैपिटल एक्स एक्सिस और इसको मान लिया कैपिटल वाई एक्सिस। तो ऑल जितने भी कंपोनेंट सबको कैपिटल एक्स और वाई करस्पॉन्डिंग करो, जिससे कैलकुलेशन इजी हो जाएगी, ठीक है। इस वजह से हमने इसका कंपोनेंट इसके करस्पॉन्डिंग और इसका कंपोनेंट और इसका कंपोनेंट इसके करस्पॉन्डिंग करोगे तो ये मिलेगा कितना, ten G sine thirty seven, sine thirty seven कितना होता है जीरो पॉइंट सिक्स और जी की वैल्यू 10 ले लिया है तो ये मिलेगा 60 न्यूटन। बोलो क्लियर है। दूसरी बात, ये जो 10 है इसका component 10 cos thirty seven, cos thirty seven zero point eight, तो ये हो गया 8 न्यूटन। और यहाँ पे 10 साइन थर्टी सेवन ये कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट मतलब 6 न्यूटन। बोलो क्लियर है। अब बात आती है कि सर फ्रिक्शन फोर्स क्यों नहीं दिखाया अभी, टेंशन मत लो, उसको भी दिखाएंगे। उससे पहले हमको एन वन निकालो। अच्छा, यहां मान के चलेंगे कि net force in Y direction क्या है, नेट जीरो। इस डायरेक्शन में नेट फोर्स क्या मानो, जीरो। आप कहोगे सर आपने क्यों माना, अभी हमने मान लिया कि ये जीरो के बराबर है। अगर एन वन पॉजिटिव आता है इसका मतलब सही है, अगर एन वन की वैल्यू निगेटिव आती है इसका मतलब ये जीरो नहीं होगा, ठीक है। क्योंकि ये ब्लॉक हम ये मान के चलें इसका जो ब्लॉक का मोशन है वो इस डायरेक्शन में न कि इस डायरेक्शन में है, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो अपवर्ड के डायरेक्शन में एन वन प्लस सिक्स, तो कहोगे sir N one plus six this equal to नीचे की तरफ कितने फोर्स लग रहे हैं, 20 न्यूटन और 80, तो 20 प्लस 80, तो एन वन कितना आ जाएगा, 100 में से 6 चला जाएगा तो कितना बचेगा, 94।
ये हो गया 94 नहीं न्यूटन। अच्छा ये पॉजिटिव, इसका मतलब जो हमने माना था वो सही है, न्यूटन, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट टारगेट क्या होगा, यहाँ पे देखो नीचे की तरफ कितने फोर्स है, 60 और ये 60, इधर की तरफ 8। तो अगर फ्रिक्शन फोर्स की बात करें तो फ्रिक्शन फोर्स क्या होता है, हमेशा ड्राइविंग फोर्स के अपोजिट लगता है। तो जब आप इसकी बात करोगे तो फ्रिक्शन फोर्स इधर लगेगा, जब इन दोनों की बात करोगे तो इधर लगेगा। तो एक्चुअल में फ्रिक्शन फोर्स किधर लगेगा, तो सबसे आसान तरीका है पहले नेट ड्राइविंग फोर्स निकालो। तो जो नेट ड्राइविंग फोर्स होगा वो इस डायरेक्शन में होगा, क्यों? क्योंकि ये 60 प्लस 60 120, अब में से 8 जाएगा तो क्या मिलेगा, वन वन ट्वेल्व न्यूटन। तो ये हो गया एफ की वैल्यू, और ये एफ कौन है, ड्राइविंग फोर्स है। तब यहाँ पे फ्रिक्शन फोर्स किधर दिखा होगा, इस डायरेक्शन में। बोलो क्लियर है नहीं? अब नेक्स्ट टारगेट क्या होगा कि सर ये हो गया 112 और ये हो गया फ्रिक्शन फोर्स का डायरेक्शन, मतलब ये हो गया आपका ड्राइविंग फोर्स और ये हो गया फ्रिक्शन फोर्स का डायरेक्शन। अब ये ब्लॉक मूव करेगा कि नहीं, ये कौन डिसाइड करेगा, limiting frictional force F L, mu S into N one. Mu S, mu S कितना है, हाउ मच, 0.2, एन वन कितना है 80, नहीं एन वन है 94, ये है 94, ठीक है, ये हो जाएगा एट, 18.8 न्यूटन। और एफ के कितना होगा, kinetic friction mu K into N one, zero point one into ninety four, तो ये मिलेगा 9.4 न्यूटन। ओके, ये हो गया 9.4 न्यूटन। तो एफ के की वैल्यू 9.4 न्यूटन और एफ एल की वैल्यू 18.8 न्यूटन। यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए कैसे तो कैसे। अब नेक्स्ट टारगेट क्या होगा कि ठीक है सर, ये भी पता चल गया, ये भी पता चल गया, ये भी पता चल गया, तो देखते हैं मोशन होगा कि नहीं। मोशन होने के लिए क्या रिक्वायरमेंट कंडीशन होती है, ये जो ड्राइविंग फोर्स है वो किससे ज्यादा होना चाहिए, आपका लिमिटिंग वैल्यू से, एफ एल से ज्यादा है। देखो ये 112 है और ये क्या 18.8 न्यूटन है। इसका मतलब मोशन होगा किस डायरेक्शन में, डाउनवर्ड। जब डाउनवर्ड डायरेक्शन में मोशन होगा तो आप क्या कहोगे कि सर, तो जब मोशन होगा तो अब हमारा अनबैलेंस फोर्स, अनबैलेंस फोर्स का मतलब एफ माइनस ड्यूरिंग मोशन कौन सा फ्रिक्शनल फोर्स वर्क करता है, kinetic frictional force F K, this equal to mass into acceleration. Mass कितना है 10, Acceleration कितना है ए, तो ए की वैल्यू हो जाएगी, एफ की वैल्यू कितनी है, how much, what about F, 112, एफ के कितना है, हाउ मच, 6, नहीं 8, नहीं नहीं नहीं, कितना है जी, 9.4, ये हो गया 9.4 डिवाइड बाई 10। अब ये वैल्यू कितनी आएगी, इसको आपको निकालना पड़ेगा, विद द हेल्प आप कैलकुलेटर निकाल लो। 112 माइनस 9.4, ये आ रहा है 10.26 न्यूटन, सॉरी मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर, ये हो गया Acceleration। क्लियर? तो क्वेश्चन में था, देखो क्वेश्चन में तो ये बस यही पूछा है ना कि नॉर्मल फोर्स हो गया आपका कितना, 94 न्यूटन, ठीक है, और पूछा frictionalforce। अब बताओ ड्यूरिंग मोशन कौन सा frictionalforce वर्क कर रहा है, काइनेटिक फ्रिक्शन, तो 9.4 न्यूटन। लेकिन अगर क्वेश्चन, क्वेश्चन में बोल दिया what about Acceleration of the block, तो क्या बोलोगे, 10.26 मीटर पर सेकंड का स्क्वायर। ये हो गया फाइनल आंसर, बना लो।